क्या आप जानते हैं आखिर कैसे हुई तांबे की उत्पत्ति? पूजा के दौरान कई छोटे छोटे बर्तनों का उपयोग किया जाता है। ये बर्तन किस धातु के होने चाहिए, इस बारे में हमारे धार्मिक ग्रंथों में बताया गया है। वैसे तो पूजा के बर्तन कई धातुओं के बने हो सकते हैं, लेकिन इन सभी धातुओं में तांबे को सबसे अधिक महत्व दिया गया है। तांबे से जुड़ी एक कथा भी है। इसके अनुसार भगवान विष्णु द्वारा मारे गए एक राक्षस के मांस से तांबा धातु उत्पन्न हुई है। आइए जानते हैं। बराह पुराण के अनुसार किसी समय गुडाकेश नाम का एक राक्षस था। वह भगवान विष्णु जी का परम भक्त था। उसने भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए घोर तपस्या की और जब भगवान प्रकट हुए थे तो उसने वरदान मांगा कि आपके सुदर्शन चक्र से ही मृत्यु हो और मृत्यु के बाद मेरा शरीर तांबे का हो जाए और इस धातु का उपयोग आपकी पूजा में होता रहे। भगवान विष्णु ने उसे ये वरदान दे दिया और अपने सुदर्शन चक्र से उस राक्षस के शरीर के कई टुकड़े कर दिए। गुडाकेश के मांस से तांबा, रक्त से सोना और हड्डियों से चांदी आदि धातुओं का निर्माण हुआ। यही वजह है कि भगवान की पूजा के लिए हमेशा तांबे का बर्तन ही उपयोग किया जाता है। पूजा पाठ के लिए तांबा सबसे पवित्र और शुभ धातु है। पूजा में इसका उपयोग जीवन में सुख शांति लाता है।
प्रिय दर्शकों, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स बॉक्स में जय माँ दुर्गा अवश्य लिखें। और अगर आप भगवान से कोई अपनी मनोकामनाएं पूर्ण कराना चाहते हैं तो कमेंट्स बॉक्स में 11 बार हर हर महादेव सच्चे मन से लिखें। आपकी मनोकामना अवश्य ही पूर्ण होगी। हर हर महादेव।